ओपीगी कहां भागड़ों रुखजा रुखजा मुझे आलू गन बनाना है तो गाइस पिछली बार हम लोगों ने अपने लिए बनाया था एक गोवर गन लेकिन आज हम लोग क्राफ्ट करने वाले अपने लिए उससे भी एक खतरनाक बैपन जिसका नाम है आलू गन तो यस आज हम लोग क्राफ्ट करने वाले अपने लिए कुछ कस्टम ओपी बैपन जैसे की आलू गन, क्रीपर बॉम और और भी बहुत सारी चीजे हैं तो तुम लोगों को भी आलू गन चाहिए तो फटाफट लाइक मार देना एंड बहुत सारे लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना ओके तो बहुत दिनों बाद मुझे जंगल बायो में स्पॉन दिया है यह सही है तो देखने दो क्या इधर कहीं पर पांडा है अभी हम लोग सबसे पहले क्राफ्ट करने वाले कस्टम अभी क्रीपर तुम्हारा चेहरा नहीं देखना था मुझे इन्हीं सबको तो टपकाने के लिए मैं कस्टम बेपन बना रहा हूं तो मैं कहना था कि आज सबसे पहले मैं क्राफ्ट करने वाला हूं चिकन का बेपन तो उसके लिए मुझे चिकन को ढूलना पढ़ेगा हेलो चिकन मैडम मैं आरहा हूं आपका चिकन तंदूरी बनाने क्योंकि मुझे उसका फेदर चाहिए तो क्या यहां कहीं पे तुम लोगों को चिकेन दिख रहा है नहीं चिकेन तो नहीं दिख रहा है लेकिन मैं ऐसा करता हूँ Minecraft का सबसे पहला काम कर लेता हूँ Yes, obviously crafting table बनाने की बात कर रहा हूँ चलो यह भी बन गया तो यह बनी गया है तो क्यों न मैं ऐसा करता हूँ एक X and एक pickaxe बनाई लेता हूँ वैसे pickaxe का तो आज काम नहीं पढ़ने वाला एंड चलते हैं चिकेन का चिकेन तंदूरी बनाने Hello chicken madam जी आप कहाँ पे हो क्या मुझे इनकी language में बात करना पड़ेगा क्या अडे यार मेरी इतनी सूडीली आवाज सुनके भी ये लोग नहीं आ ये गजब बेज जती है अडे भाई तुमें नहीं आना था यार इतना खड़ाब भी मैंने चिकेन का आवाज नहीं निकाला कि किडी पढ़ ही मेरे सामने आज आज आई ऐसे फेदर चार और चाहिए तो दूसरे का इंतजाम हो गया अडे नहीं यह तो दिलदार निकली इसने मुझे दोदो दे दिया तो अब बस मुझे यहां पर तीन फेदर और कलेक्ट करने है चलो देखते हैं यह मुझे कितना फेदर देती है तो इसने तो एक भी नहीं दिया गाइस बस तीन और फेदर चाहिए फिर हम लोग अपना पहला कस्टम ओपी बैपन बना पाएंगे लेकिन यह चिकन सारे के सारे भाग गये है अच्छा मैं समझ गया फिर से मुझे चिकन का आवाज निकालना पड़ेगा फाइनली सिक्स फेदर कलेक्ट कर लिया इसका मतलब अब हम लोग अपना पहला कस्टम ओपी बैपन बना सकते हैं और यार एक और फेदर चाहिए तो क्या इस बार मैं अपना कस्टम बैपन बना सकता हूँ अड़ यार यह हो क्या रहा है मैं भी एकदम पगलेट हूँ तो यह देखो फाइनली हम लोगों ने बना लिया है चिकन विंग यस यह रहा आज का हमारा कस्टम बैपन तो यह देखो इसकी मदद से हम लोग हवे में उड़ पाएंगे इलाइट्रा कॉन यूज करता है उड़ने के लिए बो पुड़ाने जमानी की बात हो गई तो यह देखो मैं हवे में आ चुका हूँ एंड आई थिंक सो साम होने वाली है अड़े भाई तब तो दिक्कत हो जाएगी तो ऐसा करता हूँ मैं सबसे पहले हवे में उरूर के कोई विलेज जून लेता हूँ अड़े हाँ ये तो बड़ा काम का चीज है ऐसे तो विलेज फटाफट मिल जाएगा ये देखो गाईस फाइनली हम लोगों को विलेज भी मिल गया तो ऐसा करता हूँ नीचे चलता हूँ किसी भी लेजर को टपकाता हूँ और उसका बेड़े लेके सो जाता हूँ गुड मार्निंग गाईस इस चिकेन बिंग ने तो बहुत ज्यादा मेरा काम आसान कर दिया चलो उत्ते सारे चिकेन्स की कुड़वानी वेश्ट नहीं गई तो अब बताओ अब मैं कौन सा बेपन बनाओ अब भाई ये कडी पड़ यहाँ पर कहां से आ गया लेकिन आजाओ आजाओ मुझे गनपॉर्डर की भी जरूरत है लेकिन ऐसे तो घंटा मुझे गनपॉर्डर मिलने से रहा ओके गाइस मैंने डिसाइड कर लिए मैं अगला कौन सा बेपन बनाने वाला हूँ अब इसकी बारी इसे कनवर्ट करेंगे बेपन में तो पहले तो मुझे इसे केरफुली टपकाना पड़ेगा ताकि ये मुझे न टपका दे यार मेरे साथ हमेशे ऐसे क्यों होता है मैं हर एक वीडियो में मरता क्यों रता हूँ ओ मिस्टर गोलम चलो चलो अब इधर आजाओ अब बदला लेने का बक्त आ गया है इस साथ आजाओ चुपचाप अड़े भाई इधर बुला रहा हूँ मैं हाँ अब इस साइड से मारता हूँ हेलो क्या हुआ मार नहीं सकते मुझे मारो पहले तो मुझे इसे मारने के लिए बुड़ा लगड़ा था लेकिन ना भाई अब तो इसे प्यार से टपकाऊंगा मैं चाहे मुझे अपना हाथी क्यों ना तुरवाना पड़े लेकिन ये तो टपक के रहेगा चलो तो यहां से तो आइरन के इंतिजाम हो गया यही तो मुझे चाहिए था तो देखने दो यस चाचार आइरन मुझे मिल गया और एक पॉपी भी मिल गया इसी को तो कमबाइन करके हम लोग अपना बैपन बना पाएंगे लेट्स गो ये भी बना लेते हैं ये बन गया हमारा क्राफिंग टेबल और गाइज ये बन गया हमारा दूसरा कस्टम ओपी बैपन कोलम साइज चेंजर तो ट्राइ करने दो इसे ओ भाई ये देखो ये किता मस्त है इसे हम लोग अपनी साइज बढ़ा पा रहे हैं एक और फिर से एक और और फिर से 20-25 बार और ट्राइ करने दो तो ये देखो गाइज मैं किता बढ़ा बन चुका हूँ ये तो फिर मैं गोडजीला जिता बढ़ा बन गया क्या मैं इन सभी को कुचल के मार सकता हूँ तो अब बताओ किसे पंगा लेना है मुझसे जिसे भी पंगा लेना है मेरी साइज मेरी हाइट देख करके बात करना पिद्दी लोगों से मैं बात नहीं करता एक सिकेंड ढूग जाओ ये देखो इससे हम लोग सीर फोर सी बढ़ा नहीं हो सकते हम लोग छोटा भी हो सकते ह और गाइस यह देखो भाई मैं कितना तेजी आपे दौड़ पा रहा हूँ ओ यह चिकन भी मुझसे बढ़ा है ओई हेलो में इस चिकन ओ भाई इतनी पेज़दती मतलब मेरी हाइट कम गई तो तुम मुझे देखोगी ही नहीं तो यह देखो गाइस यह हाइट बढ़ाने से भी ज़्यादा मज़ेदार लगड़ा है छोटा हूँ के ज़्यादा मज़ा आ रहा है मुझे अब बहुत बत्तमीजी कर ली अब चलते अपना नेक्स्ट ओपी कस्टम बेपन बनाने एंड उसके लिए मुझे चाहिए होगा कैरट तो देखने दो क्या यहाँ पे कैरट है यार बस एक मिल जाना नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा तो यस यहाँ पे कैरट है यह बन गया हमारा कस्टम ओपी बेपन तो यह क्या है भाई एंटी ग्राफ्टी गन ओके यह देखने में तो गन ऐसा बिलकुल भी नहीं लग रहा है लेकिन लुक्स से किसी को जज नहीं करना चाहिए तो चलो देखते हैं इससे क्या होगा यह देखो यहाँ पे यह भी ले है लाइक क्यों नहीं मारा वीडियो को लाइक क्यों नहीं मारा तो गाइस यह वी गन बड़ा मज़ेदार है तो अब इसे किस पर ट्राय करूँ इस होर्स पे ना ना तुम लोग मुझे पापी बुलाने लगोगे तो और इसे अब किस पर ट्राय करूँ यह देखो यह मैं इसे पानी में डालने की कोशिस करता हूं क्या इसे डैमेज होगा अड़े बाह यह तो बहुत ज्यादा ओपी यह इसे डैमेज ही नहीं हो रहा है अच्छा सौरी यह डाइरेक्ट टपक ही गया एंड इसने मुझे तीन-तीन पॉक चॉप दे दिया सही है क्योंकि हम लोगो ञरा है अरट आधा ऐठागर चुकई है अब बस मुझे क्रीपर को ढूनना है जो कहीं पे दिखने पहला है जब इनने ठोनूगा ना तो यह कहीं मुझे दिखेंगे ऐसा ही होता है मेरे साथ हमेसा ये देखो ये देखो फाइनली मुझे एक क्डीपर दिक गया तो भाई इसे मैं तो जमीन में गार दूँगा हाँ भाई अब फटना है बताओ अभी भी फटना है ये लो तुम्हारे साथ तो ऐसा ही होना चाहिए अच्छा ये देखो इन सभी को भी जमीन के अंदर मज पर और और चाहिए चलो कोई ना ये देखो दूसरा क्रीपर यहीं पर है अभी इन सभी के मज़े करवाता हूं भाई जमीन के अंदर फटना है तो फट जाओ अरे भाई हड़ी एरो क्यूं मार रहे हो अगर तुम्हें भी मज़े करने तो बोलना चाहिए ना भाई ये करने इसे वहां पर फेक के देखता हूं एंड सभी की वॉट लग गई यह ज्यादा मज़ेदार है वहां पर देखो एंडर में भी है क्या मैं उसे तपका पाऊंगा अडे हलका सा से मिस्स कर गया एक और फिर से अडे भाई ये तो मेरा अटैक बार बार डॉस कर रहा है अडे न की कोसिस कर रहे थे चलो थांग गॉड ये एंडर में पर भी काम करता है नहीं तो अभी मेरी वाट लग नहीं बाली थी तो यह भी बड़ा मस निकला ये देखो इसे मैं लगतार बार बार यूज करता रह सकता हूं लेकिन अब बारी आ चुकी है कि अब हम लोग अपना फा उसना करता क्लिषर ले यहां पर दीका यहां पर लीए थाख्यार में लोगों का बने चुका है अलू को अब गन एंटी मॉप गन है तो चलो तुम लोगको तो आम सैण फेयाता हुं इस अलू गन से क्या क्या होग यहां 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 पर आलू मिल जाएगा और भाई के साथ धोका हो गया यहां आलू के दगा मुझे गाजर गन नहीं कोई बात नहीं लेकिन यह भी बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग है यह देखो यहां पर यह चीज को गाजर में कनवर्ट हो जाएगा इस बार मैं इसे पिक पर ट्रा भी क्यों ना हो तो रुख जाओ क्यों ना मैं इसे एक बार बिदर पे भी ट्राइ करूं हाँ एक बार तो ट्राइ करना बनता है देखते हैं क्या यह बिदर को भी गाजर में कनवर्ट कर पाएगा चलो उसके लिए तो मुझे हैकिंग मोड अन करना पड़ेगा लेट्स गो यह देखो यह रहा बिदर तो चलो अब देखा जाई क्या यह गन इस बिदर को भी क्यारट में कनवर्ट कर पाएगा लेट्स गो अड़े मिस कर दिया एक वार फिर से अड़े फिर से मिस कर दिया वह क्या ना मैंने बहुत दिनों से पबजी नहीं खेला लेकिन यह देखो भाई यह विदर भी कैराट में कनवर्ट होगया यह बड़ा मस था यह नेधर रस्टार ये सबस्पब मिल गया तो सभी पर ट्राइक कर लिया तो क्यों ना एक बाट पगलेट गिरी फिर से कर दी है तो इसी बात में मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई